नमस्कार दोस्तों, आप सभी का स्वागत है aanworld News नेटवर्क में। तो भारत एक धार्मिक देश है, यहाँ लोगों को धर्म को और जानने की इच्छा हमेशा से ही रही है और ऐसा कोई नहीं जो ये ना जानता हो कि श्री राम कौन है और सीता माता कौन थी। इसी को लेकर IRCTC द्वारा पहली पर्यटक ट्रेन भारत और नेपाल के दो पवित्र तीर्थ स्थलों अयोध्या और जनकपुरी को जोड़ती हुई चलाई जाने वाली है। ये यात्रा 21 जून से चालू हो रही है और 18 दिन की रामायण सर्किट यात्रा होगी। इसे भारत गौरव पर्यटक ट्रेन का नाम दिया गया है। बता दें, ट्रेन स्वदेश दर्शन के अंतर्गत चिन्हित रामायण सर्किट पर प्रभु श्री राम के जीवन से जुड़े स्थलों का पर्यटन कराएगी। साथ ही नेपाल के जनकपुर में राम जानकी मंदिर का भ्रमण भी ट्रेन टूर में शामिल किया गया है। वहीं IRCTC लखनऊ के प्रबंधक ने बताया कि भारत गौरव पर्यटक ट्रेन द्वारा Shri Ramayana Yatra के लिए बुकिंग की जा रही है। ट्रेन 21 जून को दिल्ली के सफदरजंग रेलवे स्टेशन से रवाना होगी। भारत गौरव एसी पर्यटक ट्रेन 21 जून को दिल्ली सफदरजंग रेलवे स्टेशन से 18 दिनों की यात्रा पर रवाना होगी। ये ट्रेन लगभग 8000 किलोमीटर की यात्रा तय करेगी। पूर्णतः वातानुकूलित पर्यटक ट्रेन में एसी तीसरी श्रेणी के 11 कोच होंगे। साथ ही आधुनिक किचन कार से यात्रियों को उनकी बर्थ पर ही शाकाहारी स्वादिष्ट भोजन दिया जाएगा। ट्रेन में यात्रियों के मनोरंजन व यात्रा की जानकारी आदि प्रदान करने हेतु इंफोटेनमेंट सिस्टम भी लगाया जाएगा, यानी इंफोटेनमेंट सिस्टम भी होगा। स्वच्छ शौचालय के साथ ही सुरक्षा के लिए सुरक्षा गार्ड एवं सीसीटीवी कैमरे भी प्रत्येक कोच में लगाए जाएंगे। जानकारी के लिए आपको बता दें, भारत गौरव पर्यटक ट्रेन को भारत सरकार की घरेलू पर्यटन को बढ़ावा देने की दिशा में एक पहल के रूप में देखा जा रहा है, जिसे नाम दिया गया है देखो अपना देश। वहीं आपको बता दें कि IRCTC ने टूर के बुकिंग प्रक्रिया को आसान करने के लिए पेटीएम और रेजर पे जैसी पेमेंट गेटवे फॉर्मों को ऐड कर रखा है, जिससे पेमेंट डेबिट क्रेडिट कार्ड के माध्यम से आसान किस्तों में किया जा सकेगा। पहले आने वाले 50% यात्रियों को 5% की छूट मिलेगी और IRCTC ने इस 18 दिनों की यात्रा के लिए बासठ हज़ार तीन सौ सत्तर रुपये प्रति व्यक्ति का शुल्क भी निर्धारित किया है। तो ये थी पूरी बात। बने रहिए aanworld के साथ। नमस्कार।
अगर आपको हमारे द्वारा दी गई जानकारी अच्छी लगे तो कृपया हमारे चैनल को लाइक, सब्सक्राइब और अपनों के बीच शेयर ज़रूर करें। धन्यवाद।